आज के चौटे महाउपाई की बात करते हैं क्या संतान सुख नहीं मिल रहा पुरुष अपने राइट हैंड की इंडिक्स पिंगर में छे रती का बुखराज थर्जदे के दिन पहने फाइदा जरूर होगा लेकिन एक बार किसी आस्ट्रोलॉजर को जरूर अपना हाथ दिख सबसे पहले मेश राशी की बात मेश राशी के लोग मा के साथ थोड़ी वेर जरूर बैठी टाइम स्पेंट करें भागे साथ दे रहा हैं आपका कल 68% विश्यव राशी के लोग सुबह टेहलने जाएं आपकी हेल्थ थोड़ी सी वीक रह सकती हैं लाग सपोर्ट कर रहा है आपको कल 74% मित्र राशी के लोग सुबह घर से निकलने से पहले सूर्यदेव को प्रणाम जरूर करें किसमत साथ दे रही है आपका कल 70% करक राशी के लोग आप लोग मीठा कम खाईएगा भागे साथ दे रहा हैं आपका 55% सिंग राशी के लोग सुबह भजन जरूर सुन अगर के बुजर्गों की बाद जरूर सुनियेगा और मानियेगा लग सपोर्ट कर रहा हैं आपको 52% तुला राशी की लोग आप लोग मंदिर में श्रिंगार का समान जरूर दीजे लग सपोर्ट कर रहा हैं आपको 71% रिशिक राशी के लोग शिवजी का नाम लीजिए 53% मकर राशी के लोग नॉन्वेज बिल्कुल ना खाएं किस्मत साथ दे रही आपका 64% कुम राशी के लोग सुभा आरती जरूर कीजे लक्स सपोर्ट कर रहा हैं आपको 78% अमीन राशी के लोग सेब खाएं घरवालों को भी खिलाएं भागे साथ दे रहा हैं आपका 60% फेस्बुक पर कोमल फिरवानी ने हमारे साथ अपनी प्रब्लम शेयर की हैं कोमल अपनी दुकान में स्टाफ की कॉंटिनस छुट्टी पर जाने से परिशान हैं और उसका उपाय जानना चाहते हैं जब भी स्टाफ रिलेटेद प्रब्लम हो तो चेक करें आपकी ओफिस एरिया में अगर साउथ वेस्ट में टॉलिट होगा तो यह इश्यू आएगा ऐसे में साउथ वेस्ट में एक यलो कलर का जीरो वाट का बल्ब जलाएं और एक नंदी बुल रखें नंदी बुल ब्रास की जिनका फेस नौर्थीस्ट फेसिंग हो इससे स्टाफ के ओपर आपकी कमांड आपका रिलेशन्शिप बेटर होगा बात करते हैं आज के पांचवे और आखरी महावपाय की क्या नौकरी में प्रिमोशन नहीं मिल रहा? दाए हाथ की छोटी उंगली में छे रती का पन्ना, चांदी में या फिर गोल्ड में आप पहने इसके साथ साथ एक का मौर कर सकते हैं बुद्धवार को माने क्याने की रूबी को छे रती का लॉकेट बनवाएं और फिर इसको संडे के दिन, लेकिन जब आपको पहनना है तो आपको शुक्ल पक्ष में ही पहनना है संडे की दिन आपको पहनना है और सुभा एक माला स्वटी की साथ में जाब करें किन स्किन शब्दों का और किस मंत्र का जाप करना है ओम अधित्याय नमा का जाप करके फिर पहनना है कल हम बात करेंगे आपकी स्किन की आप कैसे जवान दिखें कैसे खुबसूरत दिखें इस बारे में कल बात होगी